यूपी में दस राज्यसवा सीटों पर मद्दान जारी है जिसमें आट सीटों पर बीजेपी और एक सीट पर समाजवादी पार्टी के उम्मिद्वार की जीत तैमानी जा रही है लेकिन एक सीट को लेकर जबरदस्ट पेच फसा हुआ है सत्तापक्ष बीजेपी और विपक्ष के बीच कांटे की टक्कर है ऐसे में दोनों एक दूसरे की विधायकों में सेंद मारने की कोशिश कर रहे है समाजवादी पार्टी ने बीजेपी के उम्मिद्वार को जिताने की जिमेदारी शिवपाल यादव को सौप रखी है तो बीजेपी की तरफ से अमिच्छा ने कमान समाल रखी है बीजेपी के अनिल सिंग ने क्रॉस वोटिंग कर बीजेपी को वोट दिया है अनिल सिंह ने कहा कि उन्होंने अपनी अंतर आत्मा की आवाद सुनकर बीजेपी को बोट दिया है तो वही शिवपाल यादव ने दावा किया कि दस्वी सीट उनके खाते में ही आईगी शिवपाल ने कहा कि अगर हमारे खेमे में क्रॉस वोटिंग हुई तो बीजेपी के विधायक भी तूटेंगे शिवपाल ने कहा कि हमारा परिवार पहले भी एक था, अब भी एक है हमारे अंदर कोई तूट नहीं है, सभी परिवारों में जगडे होते है इसका मतलब पार्टी में तूट नहीं होता एनमेफ न्यूस की रिपोर्ट